International Watches Collection by Minutes2Style, Martin Dilbridge, Ajmeer Nilos, Unisex Salon and Academy, Opposite Badr Vidyalay, Vishalinegar, Ajmeer जिसके बाद अब खलील ने MPTV इंडिया को धन्यवाद दिया है दरसल Ajmeer जिले के गोविंगर निवासी खलील पिछले चार साल से विदेश में फसे हुए थे वहीं कंपनी मालिक ने खलील पर छोरी का जूटा मुकदमा दर्च करवा कर उसे बंद करवा दिया था जिस पर खलील ने MPTV इंडिया निउस और सोशल मीडिया के जरिये भारते दूतावास और केंसरकार से मदद मांगी थी MPTV इंडिया के डिजिटर प्रेटफॉर्म पर ये निउस वारल होने के बाद काफी लोगों ने उसकी मदद के लिए गौहाल लगाई जिसके बाद साओधी अरव इस्थित भारते दूतावास और अधिकारियों ने खलील के भारत आने का रास्ता बनाया और आज चार साल दरदर की ठोक्रे खाने के बाद अब खलील भारत पहुँच गया है और भारते मीडिया और भारत सरकार का धन्यवाद दे रहा है करते रहेंगे नमस्कार दोस्तों मैं खलील एमाद जो की राजिस्तान रजमेर करेने वाला हूं मैं पिछले चार साल से साओधी अरफ मैं वसा हुआ था मैंने सब्सक्राइब अपनी हेल्प की गुवार की ती इंडिया ने वे से आज अपने अपने वतन अपने बच्चों के साथ हूँ और वारतिय मेडिया का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं उन्होंने मेरी वीडियो वाइरल की और मेरी वीडियो न्यूज पर चलवाई सब जगह दिखाई और सबसे ज़्यारा मैं सुक्र गुजार हूं रोशन रतोरी जी वाईसाब गा जिनोंने मुझे अपने और अपने भतन अपने खर्षे से मुझे भेजा, क्टिगट खाने पीने की सारी वीविवस्टा उन्होंने कर वाई मेरी मुझे जेल से बाली उन्होंने निकलवाया मेरी सारी पूरी मेरी वही कि ऑनन्होंने की थी मैं 2016 से बहुत परिशान था सजुदी अरब में मेरे पास ना रहने को ना खाने को कुछ भी नहीं था उन्होंने मेरी सारी पूरी हल्प गी मैं आज उन्हीं की वज़े से मैं अपने गढ़ अपने वचन पोच शुका हूँ थैंक्यू दोस्तो धन्यवाद आप सभी का दिल से सुक्रिया